तो welcome friends, welcome to this new episode. और अब हम क्या कर रहे हैं कि हमने लेंस को वर्टिकली कट किया, हाफ, देखो यहाँ से कट किया तो ऐसा बन गया। ये जो सेंटर था वो यहाँ पर है सी, ये बचा आधा, ये गायब। यानी ये जो अगर ये ऑब्जेक्ट इस साइड में रखा है ऐसे, तो ये पहला सरफेस हो गया, ये दूसरा सरफेस हो गया। पहला सरफेस तो अभी स्फेरिकल ही है, रिफ्रैक्टिव, तो इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा वो इधर ही होगा, और यहाँ इस पॉइंट से इस सरफेस की दूरी तो होगी हमारी आर वन। लेकिन दूसरा जो सरफेस है ये वाला प्लेन, प्लेन सरफेस जो हमारा है, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो होगी इनफाइनाइट। कैसे बताएं? बिल्कुल इमेजिन करो, देखो ध्यान से देखना, ये छोटा एक स्फेयर है, एक, एक ग्लास का बना हुआ, ठीक है। हम उसमें से इतनी लेंथ का एक पार्ट काट देते हैं और इसको बना लेते हैं लेंस, ठीक है। तो ये हो गया लेंस का रिफ्रैक्टिव सरफेस, इसकी रेडियस है आर वन, ठीक है। सिमिलरली इतनी ही साइज का अगर आप यहाँ पर काटेंगे तो ये आपने एक बना लिया छोटा सा लेंस, जिसका, जिसका ये रिफ्रैक्टिव कॉन्वेक्स सरफेस है, इसकी रेडियस है R two, R two is greater than R one, ठीक। उसी साइज का अगर आप यहाँ पर काटिए तो इसकी रेडियस है आर थ्री, अगर इस स्फेयर की, तो सा-, जाहिर सी बात है कि R three is greater than R two, R two is greater than R one. जरा आप, अब आप ध्यान से देखो, हम बाकी पार्ट मिटा रहे हैं, याद रखना ये R three greater than R two greater than R one, ये बड़ा इस है, ये गोला छोटा है, ये, ये बहुत छोटा है। देखना ध्यान से देखना, देखो ये देख रहे हैं, जिसकी रेडियस कम थी, जिसकी रेडियस कम थी यानी जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर, यानी ये, ये आर्क जिस इस, ये आर्क कह लो या एक सरफेस कह लो, जिस ओरिजिनल स्फेयर से बना था उसकी रेडियस कम थी, उसमें देखो कर्वेचर ज़्यादा आया है, ये देखो कर्वेचर ज़्यादा है लेकिन, लेकिन रेडियस ऑफ कर्वेचर कम है। सिमिलरली ये देखो आर टू जो ब-, इसका साइज बड़ा था, लेकिन अगर आप उसका ज़रा ये सरफेस देखिए सेम साइज का, तो ये थोड़ा स्ट्रेट जा रहा है, इतना ज़्यादा झुका हुआ नहीं है। इसका कर्वेचर इस, इसमें उतना कर्वेचर नहीं है, लेकिन इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर ज़्यादा है। ये देखिए सेम साइज का है, आपको लग रहा है जैसे ये स्ट्रेट टाइप का है, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये खुद कर्व बहुत कम है। सिमिलरली अगर आप और बड़ा और बड़ा और बड़ा स्फेयर बनाते जाएंगे तो जैसे, जैसे बिल्कुल ऐसे आपका एक पार्ट मतलब हल्का सा कर्व हुआ है, यानी अगर ये जिस ओरिजिनल स्फेयर का बना होगा उसकी रेडियस बहुत बड़ी होगी, बहुत बड़ी होगी और बिल्कुल स्ट्रेट यानी प्लेन। तो ये, ये कहाँ पर गोला बनाएंगे, ये अपना जो स्फेयर है कहाँ बनाएंगे, ये तो बिल्कुल मतलब पता नहीं कहाँ से जाके मिले, कहाँ तक जाए। तो इसीलिए इसकी रेडियस ना, रेडियस ऑफ कर्वेचर इनफाइनाइट मानी जाती है, क्योंकि ये ऐसा माना जाता है कि जो प्लेन है ये अगर कर्व होगा तो इनफाइनाइट रेडियस का गोला बनाएगा, क्योंकि अब बिल्कुल स्ट्रेट है तो कहाँ पर जाकर कर्व होगा हम नहीं जानते हैं, तो इसीलिए उसकी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो इनफाइनाइट मानी जाती है। तो जो सरफेस जितना कर्व्ड हो, जितना कर्व्ड हो, जैसे ये, तो समझ लो उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर कम है। जो सरफेस कम कर्व होता जाए या कह लो बहुत कम कर्व्ड है, इसका मतलब इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत ज़्यादा है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर सबसे ज़्यादा इसकी है प्लेन सरफेस की इनफाइनाइट, फिर इसकी है आर फोर की, फिर radius of curvature R three की ज़्यादा मिली, फिर radius of curvature R two की ज़्यादा है, फिर radius of curvature R one की ज़्यादा है। और अगर और थोड़ा ऐसे होता तो यानी अगर इसकी मान लो radius of curvature R dash है तो ये सबसे कम होती, ये सबसे कम होगी। तो जितना कर्व्ड सरफेस होगा उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर उतनी ही कम होगी, और जितना कम कर्व्ड सरफेस होगा उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर उतनी ही हाई होगी, तो प्लेन की इनफाइनाइट होगी। समझ में आया?
समझ में? इसीलिए प्लेन सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर इन्फिनिटी लेते हैं। ठीक, चलो समझ में आ गया, तो फिर आगे बढ़ते हैं। देखो, जब ये लेंस हमारा पूरा समूचा था और इधर मान लो ऑब्जेक्ट रखा है, तो ये पहला सरफेस, ये दूसरा सरफेस, इसकी radius of curvature R one और इसकी radius of curvature R two, क्योंकि इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर मिलेगा, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर मिलेगा। तो इसकी फोकल लेंथ ऐसे निकालते थे, जहां पर mu two is the lens is, is the in refractive index of lens material और mu one is the in refractive index of surrounding medium. अब हमने लेंस को ऐसे हाफ काट दिया, बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे। अब क्या हुआ कि आर वन तो अभी भी है, लेकिन are to हमारी इनफाइनाइट हो गई है। दूसरा जो सरफेस है वो प्लेन सरफेस है, तो वो इनफाइनाइट हो गई है, यानी नया जो हाफ करने पर लेंस को अगर हमने vertically अगर हाफ कर दिया तो नई फोकल लेंथ अगर मान लो आप एफ डैश मान लो उसको, तो आ जाएगा म्यू टू ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सराउंडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वो हमने चेंज नहीं किए हैं, केवल हमने are to change किया है, यानी हाफ कर दिया है, तो minus one by R two जगह पर इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी से डिवाइड करोगे आ जाएगा जीरो, तो ओनली आया आपका mu two minus mu one minus one और ये वन बाई आर वन, यानी फोकल लेंथ अब चेंज हो गई। अब focal length is not equal to original focal length. अब फोकल लेंथ चेंज हो गई, मतलब कि अब गेम ओवर हो गया। फोकल लेंथ चेंज हो गई तो अब ये जो अगर ये फोकल लेंथ चेंज है और मान लो फोकल लेंथ इतनी हो कि नहीं इतनी हो कि वो ऑब्जेक्ट के इधर गिर जाए, यानी वो एफ वन यहाँ आ जाए, तो जब ऑब्जेक्ट फो-, मतलब फोकस और लेंस के जब बीच में आता है तो क्या होता है, एक converging lens like convex, convex lens भी डाइवर्जिंग हो जाता है। इसके पहले वाले एपिसोड में हमने देखे थे कि किस तरह एक कन्वर्जिंग लेंस अपना नेचर बदल देता है, अगर उसका मतलब एक कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस अपना नेचर बदल देता है अगर ऑब्जेक्ट फोकस और लेंस के बीच में आ जाता है, तो वर्चुअल इमेज बनती है इसी साइड में, रियल इमेज नहीं बनती है। तो मतलब कुछ भी हो सकता है, फोकल लेंथ चेंज होने से कुछ भी हो सकता है। अगर फोकल लेंथ ऑब्जेक्ट से दूर निकल गई तो ये कन्वर्जिंग लेंस डाइवर्जिंग बन जाएगा, रियल इमेज की जगह पर वर्चुअल इमेज भी बनाने लगेगा। ये सब हम सीख, सीखे हैं पहले, सब समझ चुके हैं। तो इसका मतलब कि नेचर जो है वो लेंस का चेंज हो जाता है। और अगर ये नई जो फोकल लेंथ है अगर ये इधर ही कहीं रही, यानी ऑब्जेक्ट जो है वो फोकल लेंथ फोकस और लेंस के इधर ही रहा, तो फिर नेचर चेंज नहीं होगा, वो कन्वर्जिंग ही रहेगा। तो हमने देखा कि अगर वर्टिकल कट कर दो तो नेचर लेंस का चेंज होने का चांस रहता है, तो लेंस का नेचर चेंज होने का भी चांस रहता है क्योंकि उसकी फोकल लेंथ चेंज हो जाती है। ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस के साथ जब शिफ्ट होता है फोकस के रिलेटिव में तो, तो नया इमेज बन सकता है, यानी नेचर चेंज हुआ। अब देखते हैं कि हो भी सकता है नेचर चेंज और नहीं भी हो सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं क्योंकि फोकल लेंथ अब चेंज हो गई है, फोकल लेंथ सेम नहीं रही। अच्छा, अब एक स्पेशल केस लेते हैं। स्पेशल केस ये लेते हैं कि थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि R one equal to R two, यानी बिल्कुल जैसा कर्व इधर है वैसा कर्व इधर है, ठीक है। तो ज़रा न्यूमेरिकल वैल्यू देख के रखते हैं अब की बार, तो आर मतलब उसको रियल में रख के देखते हैं, तो R one equal to R two, थोड़ी देर के लिए मान लिया आर, उसकी वैल्यू है आर, जैसे 50 सेंटीमीटर, मतलब कुछ, कुछ वैल्यू है उसकी आर सेंटीमीटर थोड़ी देर के लिए। तो जब हम लेंस फार्मूला में रखेंगे तो देखो ऑब्जेक्ट इस ओर है, आर वन इस ओर है, ऑब्जेक्ट इस ओर है, रे ऐसे आ रही हैं, तो लेंस की उस साइड की लेंथ पॉजिटिव ली जाएंगी, यानी जो हमारी आर वन है उसको तो आप प्लस are लिखेंगे <coughs> सेंटीमीटर जो भी है, और are to जो इस साइड में है उसको आप निगेटिव लेंगे, तो यानी are to की जगह पर माइनस are centimetre. तो शुरुआत में जब हमने लेंस कट नहीं किया था तो आर और माइनस ये आर, तो ये टोटल टोटल हो जाएगा प्लस are, यानी कि टू बाई are ऐसे। ये फोकल लेंथ आ गई जब हमने कट नहीं किया था। और जब हमने कट कर दिया तो आर वन की जगह पर तो हमारा आ गया प्लस are, are to की जगह पर इन्फिनिटी यानी प्लस are, तो ये केवल आर। समझ में आया? तो यहां से, यहां से आपको एफ कितना मिला? एफ मिला हमारा R by two mu two by mu one minus one, यही तो आएगा। और यहां से आपको एफ डैश कितना मिला? R by mu two minus mu one minus one. यानी कि जैसे ही आप कट कर देते हैं तो आपकी जो नई फोकल लेंथ होती है वो पहले वाले फोकल लेंथ की डबल हो जाती है। देखो एफ डैश जो है वो क्या आएगा, टू एफ आ गया।
जो नई फोकल लेंथ आई वो पहले वाले फोकल लेंथ की डबल हो गई। कब? जब हमने स्पेशल केस लिया कि लेंस के दोनों सरफेस के कर्वेचर अगर सेम लेंथ के सेम है, सेम, सेम वैल्यू के हैं, आर वन और आर टू की न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है, तो उनको अगर प्रॉपर अगर साइन कन्वेंशन के साथ आपने रखा तो देखा कि अगर लेंस को आप हाफ कर देंगे तो जो नई फोकल लेंथ आई है ये, ये पहले वाली ओरिजिनल फोकल लेंथ की डबल है, या सिंपल कह सकते हो कि जो नई पावर है वो पुरानी पावर की हाफ है, because power is one by F, focal length का इनवर्स होती है। तो यानी नई पावर हाफ हो जाएगी, लेंस की पावर हाफ हो जाती है। समझ में आया? अगर दोनों कर्वेचर अगर आइडेंटिकल हैं तो दोनों सरफेस के कर्वेचर आइडेंटिकल हैं, अदरवाइज, अदरवाइज आप वैल्यू रखेंगे आर वन और आर टू की और नई फोकल लेंथ निकालेंगे। तो ऐस, ऐसे केस में जब वर्टिकल कट करते हैं तो लेंस का नेचर चेंज हो जाता है, लेंस की फोकल ले-, लेंस की फोकल लेंथ चेंज हो जाती है। हो सकता है कि ऑब्जेक्ट के वेरिएशन के साथ वो वही ऑब्जेक्ट जो पहले लेंस के लिए, के लिए एक कन्वर्जिंग, वही ऑब्जेक्ट जिसके लिए पहला lens original lens as a converging lens काम कर रहा था, हो सकता है कट करने पर, वर्टिकली कट कर देने पर ऐसे उसी ऑब्जेक्ट के लिए वो डाइवर्जिंग काम करने लगे, क्योंकि हो सकता है कि जब कट कर दी तो फोकल लेंथ जो चेंज हो गई है वो ऑब्जेक्ट से आगे निकल जाए, तो चेंज हो जाता है लेंस, उसकी फोकल लेंथ चेंज हो जाती है। तो आई थिंक, आई थिंक आप समझ गए कि पूरी तरह से कि लेंस को अगर हम कट कर देते हैं तो क्या होता है, ठीक है, वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली दोनों। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।